Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आप लोगों ने प्रीव्यू में तो देख ही लिया होगा कि आज हम लोग किस टाइप का वीडियो एडिट करने वाले हैं। तो सिंपली आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक एक्सएमएल फाइल का लिंक मिलेगा, उसे सिंपली डाउनलोड करके Alight Motion में इंपोर्ट कर लेना है। एंड सिंपली आपको Alight Motion app ओपन कर लेना है, जैसा कि मैं कर रहा हूँ। तो आप लोगों को सिंपली Alight Motion ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको प्लस के आइकन पे क्लिक करना है एंड नौ बटे सोलह का रेशियो चूज कर लेना है एंड कलर आप ब्लैक रख लेना एंड क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना। एंड सिंपली आप लोगों को फिर अपना फ़ोटो ऐड करना है जिस पे आप लोगों को वीडियो बनाना है। तो जैसा कि मैं कर रहा हूँ, तो जैसा कि मैंने फ़ोटो यहाँ पे ले लिया है, तो मैं फ़ोटो चूज कर लूँगा। तो फ़ोटो चूज करने के बाद आपको सिंपली ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है एंड फिल कंपोजिशन एरिया पे क्लिक कर देना है। आपको ये देख सकते हो जूम हो गया। एंड मूव एंड ट्रांजिशन पे क्लिक करके आप फ़ोटो को एडजस्ट कर सकते हो। एंड फिर इसके बाद बैक करना है, बैक करना है एंड फिर यहाँ पे इंपोर्ट वाले पे क्लिक करके आपको simply current frame as PNG पे क्लिक करके एक्सपोर्ट कर लेना है। तो जैसा कि हम लोग को का यहाँ पे फ़ोटो एक्सपोर्ट हो गया है, तो इसे आपको सिंपली सेव कर लेना। तो इसी तरह करके आपको टोटल नौ फ़ोटो करना है। जैसा कि मैंने यहाँ पे एक कर लिया, आप लोगों को नौ करना है। मैं सिर्फ आप लोगों को एक एग्जाम्पल दिखाया। तो बैक आने के बाद अब आप लोगों को प्रोजेक्ट वाले सेक्शन पे जाना है एंड सिंपली आप लोगों को दिखा मिल जाएगा new XML file by X Y Z edits. तो उस पर आपको सिंपली क्लिक करना है एंड आपको सिंपली नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। आपको थोड़ी बहुत लैग देखने को मिल सकती है गाइस, क्योंकि लो एंड डिवाइस है तो एडजस्ट कर लेना। एंड बैकग्राउंड नॉइज भी कुछ आ रहा होगा तो उससे भी एडजस्ट कर लेना गाइस। तो यहाँ पे आप लोगों को एक दिख जाएगा फ़ोटो वन। फ़ोटो वन पे आपको सिंपली क्लिक करना है, ओके पे क्लिक करना है, कलर एंड फिल पे क्लिक करना है, मीडिया नॉट फाउंड पे क्लिक करना है एंड सिंपली आप लोगों को फ़ोटो ऐड कर देना है जो नो फोटो आप लोग किए थे। तो जैसा कि मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, तो यहाँ पे ऐड हो जाएगा आपका। तो ऐड होने के बाद यहाँ पे देख सकते हो ब्लिंक वाला एक दिख रहा होगा, तो इस पे आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, उसको ज्यों का त्यों छोड़ देना है। आगे बढ़ना है, फ़ोटो टॉप फ़ोटो टू पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक करना है, वही colour fill, media not found.
पे क्लिक कर देना है आपको एंड आप लोगों को फ़ोटो चूज कर लेना है। तो जैसा कि मैं चूज कर ले रहा हूँ, एक अलग फ़ोटो आपको फिर ले लेना है, फ़ोटो वन में अलग, फ़ोटो टू में अलग एंड फ़ोटो थ्री में भी आपको अलग फ़ोटो ऐड करना है। तो फ़ोटो थ्री वाले सेक्शन में आपको दो सेक्शन देखने को मिलेंगे जिसमें कि आप लोगों को सेम फ़ोटो ऐड करना है। तो ओके कलर फिल इसी तरह आप लोगों को करके जैसा मैं बता रहा हूँ फ़ोटो ऐड कर देना है। तो जैसा कि मैंने फ़ोटो ऐड कर दिया एंड फिर से आप लोगों को एक और फ़ोटो थ्री वाला जो लेयर उस पर भी सेम फ़ोटो ऐड कर देना है। तो जैसा कि मैं कर दे रहा हूँ, तो इसी तरह आप लोगों को करके आगे भी फ़ोटो ऐड कर देना है। सिंपली यहाँ पर से आप, जैसा कि मैंने आप लोगों को नौ फ़ोटो वहाँ से बोला था एक्सपोर्ट करने के लिए, तो यहाँ पे टोटली नौ फ़ोटोज़ आप लोगों को लगेंगे, जैसा कि मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ। तो यहाँ आप लोगों को दिखा मिल रहा होगा फ़ोटो नाइन, तो आपको नौ का नौ फ़ोटो यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देना, यानी कि आप लोगों को सिंपली यहाँ पे सब में फ़ोटो ऐड कर देना। एंड फ़ोटो ऐड करने के बाद कुछ भी आपको नहीं करना है, सिंपली शुरू में आ जाना है एंड प्लस के आइकन पे क्लिक करके ऑडियो के सेक्शन में जाके अपना ऑडियो चूज कर लेना एंड सिंपली एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके फुल हाई क्वालिटी पे क्लिक करके एकदम चौदह सौ चालीस पे पे आप लोग इसे एक्सपोर्ट कर लेना।